मैं कोई मुद्दा ऐसा नहीं उठाता जिसमें मैं खामखा किसी का विरोध करूं। मैं कभी कोई मुद्दा नहीं उठाता जिसमें मैं व्यक्तिगत किसी के ऊपर हमला करूं। आज तक मैंने व्यक्तिगत किसी की बुराई की कभी नहीं।
वरुण गांधी, जो हमेशा ही अपनी सरकार पर खासे हमलावर रहते हैं, एक बार फिर से बोले, लेकिन सुर थोड़े बदले जरूर थे। हर बार मुखर रूप से निशाना साधने वाले पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी का साफ तौर पर कहना था कि वो किसी के भी खिलाफ व्यक्तिगत रूप से नहीं बोलते, ना ही किसी का खामखा विरोध करते हैं। दरअसल सांसद वरुण गांधी अपने संसदीय क्षेत्र पीलीभीत में 2 दिवसीय दौरे पर थे। दौरे के पहले दिन मंगलवार को बरखेड़ा क्षेत्र के कई गांवों में उन्होंने जनसंवाद कार्यक्रम को संबोधित किया। हमेशा की तरह ही वरुण गांधी बेरोजगारी, संविदा कर्मी, किसान आंदोलन, अग्निवीर, निजीकरण पर बोलते हुए अपनी ही सरकार के खिलाफ हमलावर थे, लेकिन पहली बार उन्होंने ये भी साफ कर दिया वो किसी के खिलाफ नहीं है। उनके मुताबिक वो किसी पर भी निजी हमले नहीं करते। ये पहला मौका था जब वरुण गांधी अपने बयानों पर सफाई देते नजर आए।
क्या ये देश के मनोबल पे असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? मैं कोई मुद्दा ऐसा नहीं उठाता जिसमें मैं खामखा किसी का विरोध करूं। मैं कभी कोई मुद्दा नहीं उठाता जिसमें मैं व्यक्तिगत किसी के ऊपर हमला करूं। आज तक मैंने व्यक्तिगत किसी की बुराई की कभी नहीं। लेकिन जहां देश का हित हो, जहां राष्ट्र का मामला हो, वहां नेता नहीं, एक नागरिक के रूप में मैं सोच के बात करता हूं। और मैं इसलिए बात करता हूं क्योंकि बाकी जितने लोग हैं वो बेचारे डर के मारे चुप रहते हैं, वो सोचते हैं हमारा थोड़ा बहुत फायदा निकल जाए, हम ऊपर अपना चमचागिरी कर लें, चाटुकारिता कर लें, जाके कोई बड़े नेता के हाँ में हाँ मिला दे। मैं किसी बड़े नेता के खिलाफ नहीं हूं, मैं किसी को दुश्मन नहीं मानता देश में। मैं अपने सारे लोगों का सम्मान करता हूं। मैं सारे दल में कुछ कुछ अच्छाइयां देखता हूं, कुछ कुछ कमियां भी देखता हूं, कुछ कुछ कमियां मैं अपने अंदर भी देखता हूं। उसमें क्या है, हम कोई सोने के बने हुए लोग थोड़ी ना है। लेकिन जहां देश की बात है वहां हमको ईमानदारी से बात रखनी पड़ेगी। 8 बार पीलीभीत में हम लोग जीते लगातार। आज आपको पता है पीलीभीत में हमारे पास एक घर तक नहीं है। जब मैं पहली बार जीता था, मैंने अपनी मां से कहा, मैंने कहा मां क्या हम लोग एक घर बना लें पीलीभीत में? मेरी मां ने कहा पूरा ही पीलीभीत हमारा घर है, हमको क्या घर बनाने की जरूरत है।
फिलहाल हमेशा ही वरुण गांधी कई मुद्दों को लेकर अपनी सरकार पर हमलावर रहते हैं, लेकिन इस बार वरुण ने साफ कर दिया कि वो किसी पर भी निजी तौर पर हमले नहीं करते। आपका वरुण गांधी के इस बयान पर क्या कुछ कहना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। पीलीभीत से सौरभ पांडे की रिपोर्ट, UP Tak।